अपने पिछले कुछ व्याख्यानों में हमने History of Sanskrit Literature इस पर चर्चा की थी मित्रों बताना चाहेंगे इस श्रंक्ला को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस सेशन में हम बात करेंगे गद्य पर और ये भी बताना चाहेंगे कि अगले दो ये तीन व्याख्यानों में हम गद्य इस पर ही चर्चा करेंगे और ये भी साजा करना चाहेंगे आप सभी से कि अगर आप फर्स्ट इयर के स्टूटन्स हैं और गद्य पढ़ने में रुची रखते हैं तो CBCS Third Paper First Year इसको हम शामिल करेंगे अपने इस लाइव इडिसेट लेक्चर में जहां पर गद्य पर विशेश रूप से व्याक्यान देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं और मौजूद रहेंगे डॉक्टर पंकज मिश्र, डॉक्टर पंकज मिश्र असोसीट प्रोफेसर हैं सेंट स्टीफिंस कॉलेज के संस्क्रत विभाग में तो आईए तही दिलसिन का स्वागत करते हैं और गद्य पर विशेश रूप से चर्चा करते हैं तो डॉक्टर मिश्र आपको बहुत-बहुत स्वागत है तैंक्यू गीतिका जी मित्रो इस नए साल में एक नया विशे जो पहली बार आप लोगों के सामने लेकर आया है और इस विशे का संबंद है यद्यपी संस्कित साहित्य के इतिहास से लेकिन सविशेस अगर इसको देखा जाए तो जो नूतन जो विश्विद्याली स्तर पे जो नूतन पाठ्यक्रम लाया गया है सुईकार किया गया है उसी में फर्स्टियर वाले के लिए ये गद्यका अंग्शे है लेकिन इसका संबंद के वाल उतने मात्रे से न समझें बलकि जो ये व्याक्यान है पूर्ण व्यापकता के साथ ये व्याक्यान है जिसमें अन्य विशय के भी छात्र इससे लाभानमी नहीं स्वेकार किया वहां के छात्र इससे लाभानमी तो हो सकते है और साथ ही सामस्गित साहित्य में जो रुची रखने वाले पाथक जण है निके लिए भी ये लाब दायक होगा विशय है गद्य यह भी एक अचानक क्रम भंग है क्योंकि रामाइन महाभारत के बाद अवश्यक तो यह था पुराण महाकाविय आदी विशायों की चर्चाव होती लेकिन गद्य काविय समस्कित साहित्य में एक विशेस स्थान रखता है हम इसे पहले भी जान चुके हैं अच्छी तरह से कि समस्कित साहित्य में अगर साहित्य का हम विवाजन करते हैं तो दो रूपों में उसका विवाजन करते हैं वैदिक और लौकिक लौकिक का जब विवाजन करते हैं तो उसमें कई सारी जो प्रविभिया हैं कई सारे खंड उपखंड है उन्हीं में से एक गद्य है सामानी रूप से अगर विशलेशन करें शेली और प्रवरिधी के समद्चनात्मक दृष्टित से विशलेशन करें स्वरूपात्मक दृष्टित से विशलेशन करें तो साहित्य सामानी अतया समस्कृत में पद्य गद्य और चंपू के रूप म हम इस विशय को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन सर्वप्रथम बात ये निकल कर आती है, कि गद्य शब्द का हम अर्थ क्या लें। या गद्य शब्द का उद्भव कहां से है। या गद्य लेखन परंपरा कब से प्रारंबो होती है। इन सारे विशयों की परी चर्चा इसमें हम करेंगे। और साथ ही ऐसे जो प्रमुख गद्यकार हैं और या ऐसे प्रमुख जो गद्य साहित्य हैं, उनको भी इसके अंतरगत हम चर्चा में लाने की कोशिश करेंगे। सर्वप्रथम समझें कि गद्य शब्द का अर्थ क्या है। गद्य शब्द वस्तुतह गद्धातू और उसमें यत्प्रत्य लगा करके बना है। और जिसका अर्थ होता है गद्धातू का अर्थ होता है व्यक्तायाम वाची। और फिर उसके बाद आप देखेंगे यत्प्रत्य है और अगर इस समस्त रूप में देखें तो गद्य का एक व्यावाहारिक अर्थ निकल कर आता है साहित्य के जगत में वह यह कि मानव की अभिव्यक्ति की मौलिक प्रक्रिया मित्रो यदि पद्य की ओर आप जाएं और पद्य को देखें तो पद्य क्या है एक अनुशासन में बंधा होता है उनमें वर्णों की संख्या सिमित होती है या वर्णों की संख्या नियत होती है हम उसे गिन सकते हैं हम इसे गिन करके जानते हैं जैसे अगर आप सब को स्मरण होगा गीता का प्रधम पद्य धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युजुत सवह मामकाह पांडवाश्चेव किमकुरुवत धनन जया तो यहाँ पर अगर आप देखें तो क्या है चार चरण है और प्रती चरण आठ आठ वर्ण है और इन वर्णों में भी यतियों का या इन वर्णों में भी गणों का विवेचन होता है गणों का विधान होता है ऐसे कई सारे पद्य आप जानते होंगे त्वमेव माता चापिता त्वमेव त्वमेव बंधुष्च सका त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविनम त्वमेव सर्वम ममदेव देव अस्तु तो जैसे हम इनको बोलते हैं इन पद्यों को बोलते हैं तो एक नियमित अवसान क हमें प्राप्ति होती है एक समाप्ति का सूचक हमें प्राप्त होता है समुचित विराम के बाद इसलिए हमने कहा कि पद्य जो होते हैं अनुशासित होते हैं उनमें गणों का विवाजन होता है गण की विस्तित चर्चा ना करके केवल संकेत मात्र में इसे समझ लें कि इसमे दीर्ग और हरस्व वर्ण जो हरस्व और दीर्ग वर्ण है इन वर्णों के अनुसार इन चंदों में इन पद्यों में उतार चड़हव आपको दिखता होगा और ये उतार चड़हव प्रती चंद, प्रती पद्य भिन भिन होते हैं और थात एक अगर किसी चंद को आप लेकर के चलें तो दूसरा चंद, इन दोनों चंदों के जो उतार चड़हव है रस्व और दीर्ग का जो समायोजन है, गुरु और लगु का जो समायोजन है उसमें अंतर आता है, तो वो पद्य है लेकिन यहाँ पर गद्य जो है, गद्य एक उच्छल जलाधी तरंगवत चलने वाली वाक्यों की ऐसी परंपरा है जिसमें हम अपने मन से विराम देते हैं इसलिए यहाँ पर मौलिक प्रक्रिया शब्द हमने लिया है कि वस्टोताइ इसमें क्या है, कि यह अनुशासित प्रक्रिया नहीं है इसे और अच्छी तरह से कहें तो यह एक स्वाभाविक प्रक्रिया है कि जहां हम अपनी अभिव्यक्ति को विराम दे दे उस अभिव्यक्ति के विराम में ना तो वर्णों की संख्यागी नहीं जाएगी ना ही उसमें जो लगुग और गुरु है या हरस्व और दिर्ग है उसके क्रम बद्धता को देखी जाएगी तो इस रूप में ये गद्य है लेकिन इस गद्य का और हम क्या लक्षण लें इस लक्षण से पहले हम एक बात जरूर जानले आवश्यक रूप से जानले कि चार वेद हैं रिगवेद, यजुरुवेद, सामवेद और अथरुवेद इसमें जो यजुरुवेद है अगर इस यजुरुवेद के लक्षण को जानने की कोशिश करें तो इसमें जो यजुष शब्द है उस यजुष शब्द का लक्षण है अनियता क्षरावसानम यजुष और इसी से एक और नया अर्थ इसका नया लक्षन बनाया गया गद्यात मकम यजु अब दोनों शब्द पे हम ध्यान दे कि अनियत जहां पर निश्चित ना हो अक्षर वर्ण अवसान यहां पर वर्णों की संख्या या वर्णों की जो समाप्ती है उसमें किसी भी प्रकार का अनुशासन ना हो वर्णों की संख्या की दृष्टी से किसी भी प्रकार का नियम ना हो तो अनियत आक्षर वसानम यजु वस्तुतह यह जो यजुरुवेद है यह यजुरुवेद गद्यात्मक है लेकिन पूरा का पूरा यजुरुवेद गद्याकमत नहीं है, ये भी हमें मानना चाहिए, बलकि सरवप्रथम गद्यका, जो स्वतंत्रप्रयोग हम पाते हैं, वह यजुरुवेद में ही पाते हैं. तो इसलिए लक्षन बना गद्यात्मकम यजुह अर्था जो वहवेद जो की गद्य में हो वहवेद जिसमें की गद्य भी पाए जाते हों उसे हम यजुरुवेद कहते हैं और इसी गद्य का लक्षन बना अनियताक्षरावसानम गद्यम तो इस प्रकार से ये गद्य की हम पर पूछ ले कि समस्कित साहित्य में गद्य का प्रथम प्रयोग कहां प्राप्त होता है तो इसका एक ही उतर होगा यजुरुवेद तो ये तो हम उस गद्य साहित्य के बीज का अन्वेशन कर रहे हैं और उसी अन्वेशन के क्रम में हम इनको जानते हैं साथ ही ब्राह्मन ग्रंथ भी हैं ये ब्राह्मन ग्रंथ भी गद्यात्मक हैं तो इस प्रकार ये जुरुवेद से गद्य लेखन की परंपरा प्रारंभ हुई और अध्यतन वो परंपरा जो है वो चल रही है आज भी जो लगू कताएं छोटी-छोटी कताएं लिखी जाती है वो आपको गध्यात्मक्षेली में होती है अब इस प्रकार अगर हम यह देखें कि यह जो गध्ये है इस गध्ये के का यहाई जो औरिजिन है हम उस औरिजिन को देखने की कोशिश करेंगे कि इसका उद्भव कब से ले और किस रूप में ले जैसा कि अभी हमने कहा कि हमारा जो सामस्क्रिट साहित्य है वो दो भागों में है एक भाग तो है आपको जिसे कहते हैं वैदिक जिसमें कि हमने यजुरुवेद की अभी चर्चा की और दूसरा भाग हमने कहा लौकिक यहाँ जब हम सामस्क्रिट साहित्य के अंतरगत गद्यकाव्य की चर्चा करते हैं तो उसका साक्षात संबंध जो है वो बनता है आपको गद्य, जो शास्त्रिय साहित्य है जो classical literature है या जिसे हम लौकिक कहते हैं इसे कभी-कभी अभिजात साहित्य भी कह देते हैं यह तीन प्रकार के नाम सभीशे समय ने प्रयोग में लाया क्योंकि यदा-कदा परिक्षा में classical के लिए अलग-अलग जगा पे अलग-अलग शब्दों का प्रयोग कर लिया जाता है कभी उसका प्रयोग शास्त्रिय कर लिया जाता है कभी उसका प्रयोग लॉकिक कर लिया जाता है और कभी उसका प्रयोग आपको अभिजात कर लिया जाता है और यह जो अभिजात और शब्द है यह बहुत प्रचलित नहीं है क्लासिकल के लिए लेकिन हाँ इसका प्रयोग होता है प्रयोग पाया जाता है और कई बार एसी विशिस्ट परीक्षाएं रही है, जिनमें कि अभी जात संस्कृत कहके इसकी चर्चा की जाती है, अस्तू, तो गध्य काद्य के संदर्व में देखते हैं, हम आप पाएंगे कि यह जो गध्य है, जब हमने गध्य की चर्चा की, तो इस गध्य के रूप में गंध्य के भी दो या तीन रूप हैं इसको भी हमें जान लेना चाहिए गंध्य के दो या जो तीन रूप है उन दो या तीन रूपों को समझने के लिए हम एक प्रचलित परंपरा है प्रचलित परंपरा है गंध्य की जिसे की कथा और आख्याई का हम कहते हैं लेकिन आप पाएंगे कि प्रथम पंक्ति में मध्य में एक और शब्द है उपन्यास और हमने इस उपन्यास को एक अलग वर्ण में इसलिए रखा है ताकि आप लोगों का इसके साथ एसोसियेशन बन सके वस्तुता समस्कृत साहित्य में उपन्यास नामक कोई विधा नहीं है और नहीं इस विधा को हम स्विकार करें क्योंकि समस्कृत की अपनी स्वयम की मौलिकता है साहित्य परंपरा की साहित्य लेखन की परंपरा की बिस्वी शताब्दी में पंडित अम्बिकादत व्यास ने एक काव्यकी रचना की जिसका नाम है शिवराज विजयम और उस शिवराज विजयम को उपन्यास मान लिया गया और उसके बाद से परंपरा में समस्कित साहिते में भी उपन्यास की चर्चा होने लगी और उपन्यास लेखन की परंपरा चल पड़ी वस्तुता यह उपन्यास भी इसी कथा और आख्याइका को ही पुष्ट करता है उपन्यास कोई अलग विधा नहीं है कथा और आख्याइका से भिन बलकि एक ही उपन्यास अगर चरित प्रधान है जैसे अगर हम मालने शेखर एक जीवनी हिंदी का एक उपन्यास है तो हम उसे अख्याइका की श्रेनी में रखेंगे लेकिन इसी प्रकार का कोई और उपन्यास यैसे शिवराज विजयम की बात की हम इसे अख्याइका की श्रेनी में रखेंगे और इसके साथ ही उपन्यास की जो अगर कालपनिक कोई कथा ले करके लिखी जा रही है तो उस उपन्यास को हम कथा की श्रेनी में रखेंगे बाद में अभी चर्चा के क्रम में हम कथा और अख्याइका के भेद को भी जानने की कोशिश करेंगे कि कथा क्या है और अख्याइका किसे कहते हैं लेकिन मूल रूप से मैं यहाँ पर आप लोगों को सभीशे सी ये साग्रह निवेदन करना चाहूंगा कि उपन्यास को सम्स्कृत साहिती की परंपरा जो है उस परंपरा के अधीन कावियरचना में नहीं स्वीकार किया जाना चाहिए ये अलग विशे है कि बाद के जो वीश्वी शताबदी के कतिपय कई साहिती ये शास्त्री हुए है प्रोफिसर राधा वल्लब द्रिपाठी जी जैसे लोगों ने उन्होंने अपने शास्त्रीय ग्रंथ में अपने उन्होंने कावियर शास्त्रीय ग्रंथ में उपन्यास का लक्षन दिया है उपन्यास की चर्चा हो रही है उपन्यास लिखे जा रहे है लेकिन मुझे लग रहा है कि कहीं न कहीं संस्कित की जो परमपरा है उस परमपरा से हम बाहर हट करके एक नया कॉर्नर शुरू कर रहे हैं इस विशय को आगे बढ़ाने का अस्तू तो मूल रूप से अगर हम पाएं तो गध्य काव्य दो रूप में पाए जाते हैं जिसे की कथा और आख्याईका कहते हैं इसी कथा और आख्याईका के विशय में दंडी ने अपने काव्यादर्ष में एक लक्षन दिया और वो लक्षण है अपादः पदसंतानो गद्यम आख्याई का कथा अब पाएंगे कि अपादः पदसंतानो यानि बिना किसी चरण के और पदों की जो शया है पदों की जो परंपरा है वही ये गद्य जो है दो रूपों में है कथा और अख्याई का तो सपष्ट रूप से दंडी ने अपने कावियादर्श में प्रथम जो परिछेद है उनके 23 कारी का में सपष्ट रूप से ये भेद किया है लेकिन सपष्ट रूप से अगर मैं बोल रहा हूं किसका ये अर्थ नहीं कि दंडी की ही बातों को स्वीकार किये जाए क्योंकि जब भी कोई लक्षण हमारे सामने प्रस्तत किया जाता है तो पहले उदाहरण होता है उसके बाद लक्षण है ये साहितिक दृष्टी से इस तत्य को स्वीकार करना चाहिए कि कोई भी लेखक, कोई भी कवी किसी शास्त्री ये ग्रंथ को लिख करके, अपने शास्त्री ये ग्रंथ को पढ़ करके काव्य की रचना नहीं करता, ये एक स्वाभाविक सत्य है, अगर ऐसे कवी काव्य शास्त्री ये मर्यादा के अंतरगत काव्य की रचना करते हैं, तो निस संदेह उनकी जो काव्य शेली की जो स्वाभाविक्ता है, उनकी अनुभूती की जो सहजता है, वो भंगव होती है और इसमें कृत्रिमता उत्पन्न होती है। इसलिए मैं एक समीक्षक के रूप में यहां यह मानता हूँ कि लक्षन ग्रंथ सही अर्थों में काव्यों की अच्छाई बुराई का विवेचन करते हूँ, लेकिन लक्षन ग्रंथों पे यदि कवी अपने काव्य का रिर्मान करता है, तो वहां कहीं न कहीं दोश उत्पन् इस जगा पर दंडी का समर्थन इस रूप में किया जाना चाहिए, कि जिस प्रकार की काव्य परमपरा चली आ रही थी, उसे काव्य-परमपरा के अंतरगत इन्हों ने यह देखा कि दो प्रकार की यह गध्य की काव्यय विधा है, जिसमें एक कथा है और एक आख्याई का ह तदनों सारी इन्हों ने अपने इसे काव्यादर्श में यह हमारे सामने सूचना प्रस्तोत्पी के गद्यम, कथा और आख्याईका इस दो रूपों में होते हैं फिर आते हैं यह जो कथा है, आप पाएंगे कि कथा के नीचे हमने चार या पांच कुछ अन्य समूह की चर्चा की है, अन्य बिंदूओं की चर्चा की है आप पाएंगे कालपनिक है, पशु है, नीती है, लोक है, आन्चलिक है इसी प्रकार आख्याईका के अंदर गताब देखेंगे कि हमने दो बिंदू रखे हैं समकालिक और एतियासिक मित्र पुना हमें ये कहना चाहूंगा कि ये मेरी अपनी समीक्षा है और इस तरह से साहितिक परंपरा में आप प्रायशह नहीं पाएंगे लेकिन सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि कथा क्या है और आख्याईका क्या है सामानी दृष्टी से अगर देखा जाए तो कथा कालपनिक होती है कभी कलपना प्रसूत होती है या कभी-कभी इसको और अधिक हम पुष्ट करने के लिए ये भी कह सकते हैं कि जो हमारे आर्शकाव्य हैं, उन आर्शकाव्यों की कथाओं को आधार बना करके, यदि गद्य में कोई कथा लिखी गई, तो हम उसे कथाश्रीनी में रखते हैं. लेकिन जो आख्याइका है आख्याइका बस्तुता है जिसको हम बायोग्रैफी और आटो बायोग्रैफी कहते हैं उस अर्थ में आख्याइका को लिया जाता है जहांपर कि समकालिक या एतिहासिक किसी दो चरित्र यहांपर भी एतिहासिक को स्पष्ट रूप से यह मान लिया हत्मा गांधी को आधार बना करके किसी काव्य की रचना करें तो वो एतियासिक होगा क्योंकि ऐसे living legend जो की विद्यमान हों जिन्होंने प्रिरना दी हो जिन्होंने समाज और परिवार के लिए सुधार के कारिय किये हुऊ हो और जो हमारे लिए आधार बने हो इस रूप में चानके को आधार बना करके लिखा जाने वाला काभ्य भी आप एतियासिक कहेंगे इसी प्रकार कभी-कभी समकालिक होते हैं अर्थात आज के इस युग के जो कुछ बहुत बड़े अच्छे हो गए हैं चाहे वो विद्वान हुए हो चाहे वो वईज्यानिक हुए हो चाहे वो समाद सुधारक रहे हो चाहे वो राजनीतिक ये रहे हो तो ऐसे विविदिक शेत्र में जो काम करने वाले कोई इस्रेष्ट व्यक्तित हैं जिन्होंने जो हमारे लिए आदर्श बनने के ख्षमता रखते हों ऐसे विद्वानों को भी आधार बना करके ऐसे लोग को आधार बना करके जो लिखा जाने वाला काव्य है हम उसे समकालिक कहते हैं लेकिन यही काव्य यदि गद्य शैली में लिखे जाए तो हम उसे आख्याइका कहेंगे नहराजा को आधार बना करके ग्रंथों की रचना हुई तो हम उसे अधिहासिक आख्याइका कहेंगे उसी प्रकार शिवराज विजयम भी जो है यह भी अधिहासिक आख्याइका की इसरीनी में इसे माना जाना चाहिए अब यहाँ पर भी आप पाएंगे यद्यपी समस्कित साहिद के इतिहास में जब कथा का जो भेद है उसे भेद को अलग-अलग तरीके से रखा जाता है और उसे भिन भी रखा जाता है लेकिन हमने इस गंध्यकी शेली में लिखे जाने वाले जितने भी संभावित कालपनिक कथाएं होती है हमने उन सब को कथा के अंतरगत यहां पर रखने की कोशिश की है उसी मेंसे एक है कालपनिक कथा ऐसी कथा जिसका कोई आधार नहीं है कवी अपने मन में सोचता है कि ऐसा होगा ऐसा होगा ऐसा होगा जैसे कादंबरी है जैसे दश्कुमार चरितम है आदि इस तरह के जो ग्रंथ हैं हम इसे कालपनिक कथा श्रेनी में रखते हैं कालांतर में एक और परंपरा चले जिस परंपरा के अंतरगत हम पाते हैं कि पशुनों के माध्यम से आपने कई सारी कहानी पढ़ी है पंचतंत्र की हिढ़ोपदेश की कहानी शुक सप्तति है न इसी तरह से जो सिंघ वसन बतिशी अगर आपने नाम सुना हो तो सिंघ वसन द्वात रिंशी का नाम से समस्रीत में यह कथा काभ्ये है तो ऐसे कई काभ्ये हैं जो काभ्ये जिसमें पशुनों के माध्यम से हमें शिक्षा देने की कोशिश की गई है हम अवांतर रूप से चाहें तो इसी को नीती कथा भी कह सकते हैं क्योंकि इनके माध्यम से हमें नेतिक्ता का पाठ पढ़ाया जाता है अयम निजह, परोवेती, गनना लगुचेत साम उदार चरिता नाम तु वसुदहिवकु टुमबकम तो ऐसे जो कुछ सुन्दर सुन्दर नीती की बाते हैं कथानक के माध्यम से हमें जो संदेश दिया जाता है तो पशु कथा और नीती कथा को हम कह सकते हैं कि ये अन्योनिय संबंद हैं लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है जहां पर पशु को आधार न बना करके सामान्य जन जीवन की कोई कथा ले ली जाती है और उसके माध्यम से क्या होता है कि हम कोई संदेश देते हैं कोई नीती की बात करते हैं कोई नईतिक्ता की बात करते हैं हम उसे नीती कथा मान लेते हैं इसी प्रकार लोक कथा लोक कथा मित्रो क्या है आप लोग बखुवी जानते होंगे कि हर क्षेत्र में अपनी अपनी कोई ना कोई कहानी चल रही होती है प्रचली तो होती है जिसे कि हम नाना नानी दादा दादी आदी के मुह से सुनते हैं औ किसी क्षेत्र विशेस में चल रही परंपरा को आधार बना करके, उसी परंपरा को आगे बढ़ा करके कलपना में एक कहानी रचली जाती है, मढ़ली जाती है, तो उनको ऐसी जो कहानिया होती है, ऐसे जो काभ्य होते हैं, हम उनको लोक कथा की स्ट्रिनी में रखते हैं, और एक बार मैं फिर से कहूँ कि ये आंचलिक शब्द जो है, मैं हिंदी से एक उदाहरन आपके सामने रखता हूँ, आप लोगों ने फणीश्वर नाथ रेनु का नाम अवश्य ही सुना होगा और उनका उपन्यास है मेला आचल, तो ऐसे जो किसी क्षेत्र विशेस की व्यवस् है कि केवल कथाग में इन ही पांच विशायों का समावेश होता है, ये कथाग और भी विवद प्रकार की होती है, लेकिन में एक व्यापकता की दृष्टी से उन कथाओं का जो जो समस्कृत साहिते में उपलब्ध गद्यकाब्ये हैं, उन गद्यकाब्यों में जो कथा की श्रेणी में आने वाले गद्यकाब्ये हैं, उन गद्यकाब्यों का हमने वर्गी करन किया, कि उन कथाओं का कहीं न कहीं किसी न किसी प्रकार से संबंध जो है, इन पांचों से अवश्य ही है, हो सकता है, छटी श्रेणी भी बनाई जा सकती है, साद्वी भी श्रेणी हो सक वह ज्यानिक कथा लेकिन जब कथा है जो प्राप्त वीशय है उनके आधार पर आपके सामने रखा इसी प्रकार मैंने आख्याइका की बात आपके सामने की कि यह जो आख्याइका है यह किसी ना किसी ऐसे चरित को आधार बना करके लिखे जाती रही है लिखे जाने की परंप ने हर्श चरितम को आधार बना करके ग्रंथ लिखा था उसे दृष्टी से अगर हम कहें तो ये समकालीन अख्याइका है क्योंकि उनके समय राजा हर्श वर्धन थे तो राजा हर्श वर्धन के दरवार में रहते हुए बाणभट ने राजा हर्श के विशय में एक काव्य की रचना की जिसे काव्य का स्वरूप अगध्यात्मक है तो इसलिए इस हर्श चरितम को समकालीन कह सकते हैं अख्याइका हो लेकिन इसके ठीक विपरीत शिवराज विजयम की जब हम चर्चा करेंगे तो बीसमी शताबदी में पंडित अंबिकादत व्यास ने शिवराज वि शिवाजी के समय में नहीं थे इसलिए इस शिवराज विजयम को हमें एकिहासिक आख्याइका की संग्या देनी चाहिए तो ये एक आख्याइका की चर्चा और कथा की चर्चा की हमें फिर से पुना उस विश्य की और जाते हैं जहां पर हमने अन्वेशन शुरू किया था गद्य की प्राचीनता का तो गद्य की प्राचीनता की अन्वेशन के क्रम में यद्यपी हमने यजरुवेद ब्रह्मन ग्रंथ आदी की चर्चा की थी उपनिशत कतिपय ऐसे हैं जिनमें की गद्य में लिखे गए हैं लेकिन इन से दूर जब मैं एक लौकिक संस्कित की बा प्रथम प्राप्त गद्य लिखित रूप से हमारे सामने यदि कोई उपलब्द है तो वा रुद्रदामा का अभिलेख है इसी तरह समुद्र गुप्त का जो प्रयाग प्रशस्ति है हरिशेन के द्वारा लिखा गया अभिलेख हम उनको गज्य के रूप में देखते हैं विक हमसूत्र उपनिशद और गीता इस पर जो लिखे गए भार्शिय हैं वो भी उत्कृष्ट गद्य के उदाहरन माने जाते हैं लेकिन ध्यान रखेंगे कि ये सारे के सारे गद्यक के स्वरूप हैं ये गद्य साहित्य नहीं हैं जिसमें कि नायक नायका आदी का विवेचन ह वो वीशए इनमें नहीं हैं इसे लिए हमने पांच्मा बिंदु जो आपके सामने रखा है उसमें शिर्षक है उसका जो सब्टाइटिल बनाया हमने वह र्यत्य हैуск effectivement मिलता है वासवदत्ता काया सुमनोत्टरा का भहमरति का ध्यान रखेंगे यहां भाख के उपर में मात् ये भाईमरती है भामरती नहीं है पतंजली के महभाष्य में इसका उलेख मिलता है इन तीनों ग्रंथों का उलेख मिलता है इसी तरह एक है मनोवती जिसकी चर्चा अवंती सुंदरी कथा में प्राप्तो होती है इसी तरह है एक तरंगवती जिसकी चर्चा तिलक मंजरी में और एक आश्चर्य मंजरी ग्रंथ का भी नाम प्राप्तो होता है। प्राप्तो हैं सूक्ति मुक्तावली में पाते हैं। प्राप्त प्राप्त न केवल यहां पर एक सुन्दर और सहज प्रांजल भाषा में लिखा गया हम गद्य को प्राप्त करते हैं बलकि साहित्य में प्रयोग में लाए जाने वाले जो विशय हैं आप पाएंगे स्फुट लगु मधुर चित्र काद्य का नाम सुना होगा इन सारे चीजों की चर्चा की है और आप पाएंगे कि जो काद्य की जो सामानी रूप से दो विधा है गद्य और पद्य इसका भी हम सर्वप्रथम उलेख यहां प्राप्त करते हैं तो यू कहा जाए कि 150 इस्वी के लगभग सम्स्कृत में गद्य साहित्य बड़े ही सुन्दर तरीके से लिखे जा रहे थे ये दुखद पक्षय है कि उस समय के लिखे जाने वाले जो कोई गद्य काब्य है वो आज समुपलब्ध नहीं है ये अत्यंत दुखद का विशे है और इसके साथ एक और चीज हमें जानना चाहिए कि गद्य का जो लेखन है ये इतना कठिन कालंतर में माना गया कि कई लोगों ने इसके उपर टिपणी करते हुए कहा कि गद्यम कवी नाम निकशम बदनती कि एक कवियों के लिए गद्य लेखन जो है वो कसवटी है हलांकि कसवटी तो कवियों की परिक्षा के लिए होती है अर्थात यरी वस्तुतह आप समस्कृत के कवी हैं वस्तुतह आप विद्वान हैं तो आप गद्य लिख करके दिखाए तब ही हम समझेंगे कि आप विद्वान है तो इस तरह की बाते लिख लिख करके गद्य को कही न कहीं किसी न किसी रूप में एक कठिन और दुशकर बनाने की भी का प्रयास रहा और यही कहा गया कि गद्यम कवी नाम निकशम वदंती और बार बार इस पंक्ति की व्याख्या आप लोगों से पूछी जाती है परिक्षाओं में इनके लिए मित्रो हम अपनी ये चर्चा और आगे बढ़ाएंगे और अच्छी तरह से इस चर्चा को जानेंगे जिसमें कि एक विशिस्ट कवी को हम आपके सामने ला रहे हैं हम दो मिनट के लिए दो मिनट क्या कहें बस सेकेंड का विराम लेते हैं और उसके बाद पुना आपको इसी विशे को आगे बढ़ाते हुए अपनी चर्चा हम प्रारंभग करते हैं कर दो मिनट करते हैं कर दो मिनट करते हैं कर दो मिनट करते हैं इत्रो हम अभी गद्यम कवीनाम निकश्म वदंती के माध्यम से गद्य लेखन की दुशकर्ता का संकेत दे रहे थे लेकिन इसके बावजूद भी संस्कित साहित्य में कई अच्छे गद्यकाव्य प्राप्तों होते हैं और उन्हीं अच्छे गद्यकाव्यों में कुछ ऐसे हैं जिन्होंने सबके रिदय में अपना स्थान बना रखा है इसे में आप पाएंगे कि दश्कुमार चरितम और अवंती सुंदरी कथा जो दंडी के द्वारा विरचित है लेकिन अवंती सुंदरी कथा उपलब्ध नहीं है कहीं कहीं संकेत कुछ-कुछ अंख्ष किसी अन्य ग्रंथ में प्राप्ते होते हैं लेकिन यह ग्रंथ मूलू रूप से उपलब्ध नहीं है दश्कुमार चरितम उपलब्ध है जिसकी चर्चा आज हम करेंगे यहां पर कादमबरी और हर्ष चरितम जब भी कभी समस्क्रित गद्य काव्य यह शब्द प्रयोग किया जाता है अगर प्रथम किसी गद्य काव्य का नाम मन में उभरता है तो वह कादमबरी है इसकी चर्चा हम अपने अगले किसी व्याक्षान में करेंगे इनकी एक अन्य रचना है हर्ष चरितम जिसकी चर्चा भी आप लोगों के सामने की तो जब बानभट का उलेख हम कर रहे होंगे उनके संदर्व में हम उस समय हम इन दोनों ग्रंथों की चर्चा करेंगे एक वासवदत्ता है सुबंधू की सुबंधू की वासवदत्ता के विशे में यूँ ही कहें कि ये इतना ऐसा काव्य है जिसके अर्थ प्राप्त करने के लिए सामानिय पाठक को शीरशासन करना पड़ता है क्यों? क्योंकि स्वयम सुबंधू ने अपने वासवदत्ता के विशे में लिख रखा है कि प्रत्यक्षरशलेशमय अर्थात इस सुबंधू की वासवदत्ता का एक एक शब्द जो है वा शलेश से युपत है प्रारम भी होता है तो इतना सुंदर ऐसे ऐसे शब्द निकलते है अब जैसे सवकर्य समासाधित धरणी मंदलम अब एक शब्द है एक ही शब्द है सवकर्य समासाधित धरणी मंदलम तो सामानी रूप से तो इसका आर्थ निकलता है कि अत्यांत सहजता से प्राप्त प्रिथवी सवकर्य सरलता सहजता समासाधित प्राप्त धरनी मंडलम लेकिन इसमें एक और शलेश है सवकर्य शब्द में शूकर जो सूकर शब्द है जिसको पिगी सूर कहते हैं आम भाशा में तो यहां पर वराह रूपदारी धारी जो भगवान विश्नु हैं उसकी और संकेत दिया गया है कि वराह रूपदारी विश्नु के द्वारा जो प्राप्त धरनी मंडल है उद्धार की गई जो प्रिथवी है तो इस तरह से एक एक शब्द में मानो वो इस तरह से शलेश घुसा देते हैं कि जिनको सहज तासियत केंदर सरलता से अर्थ करना मुश्किल होता है और एक अन्य उपन्यास का हमने एक अन्य गद्यकाग्यका नाम लिया शिवराज विजयम जिसके विशय में मैंने उपन्यास के संदर्व में जिसकी चर्चा की है तो यह शिवराज विजयम विश्मी शताब्दी के कवी है पंडित अंभिकादत व्यास बड़े ही अच्छे कवी है भाषा के रूप में तो आनंद आ जाता है जब इनकी भाषा हम पढ़ेंगे जब आपके सामने प्रस्तुत करेंगे लेकिन मूल विशय ये है कि इन्होंने एक विशिस्ट अइतियाहसिक पुरुष को आधार बना करके ग्रंख की रचना की शिवराज विजयम और इसके जो वाक्या है कदली दलकुंजा इतस्य इतत्कुटी रस्य समन्तात पूर्वतः परमपवित्र पानियम आधी ऐसे-ईसे सुंदर-सुंदर वाक्य मिलेंगे जिसकी चर्चा हम अपने अगली विवेच ना में करेंगे उसके बाद बानभट और उसके बाद सुबंधू को रखा फिर बाद में आकर के अंबिकादत्त व्यास को रखा इसे किसी भी एतिहासिक क्रम के संदर्व में प्रमानिक नहीं माने कि क्रम क्या है क्योंकि इस क्रम में कई प्रकार के हमारे सामने उदाहरण हैं दोश हैं कि इनमें पौर्वा पर्यका निर्धारण कैसे हो क्योंकि एक चीतों हम जरूर जानते हैं कि बानभटका काल हमें पराप्त है और अगर बानभटका काल पराप्त है तो तदनुसार हम उसके अन्य दोकवियों का हमारे लिए जो काल निर्धारण है वो आसान होता है हम इनका इक वंग्षपरीचय मिलता है उस वंग्षपरीचय में एक बात की जाती है कि भाहरवी का मध्यम पुत्र यानि मजला बेटा का नाम मनुरत है मनुरत का चौथा पुत्र वीरदत है और उसी वीरदत का बेटा दंडी है तो इस रूप से अगर आप अगर वंग्षद की दृष्टी से देखें, पारिवारी का परंपरा की दृष्टी से देखें, तो भारवी का यह प्रपोत्र होता है, ग्रेट ग्रैंट सन होता है दंडी, तो यह दंडी का एक अगर संग्षित सा वंग्षपरीचा है, लेकिन दिहान रखेंगे, यह भी ऐसा नहीं है कि मैं प निकल कर आती है कि क्या वीरदप्त के इस पुत्र का नाम दंडी ही था यह भी एक गवेशना का विशय है कई लोगों का कई व्याख्याकारों का कई समिक्षकों का यह मानना है कि नहीं इसका नाम दंडी नहीं है वस्तुता दंडी नाम है ही इसका इसलिए कि इन्हों ने अप उदाहरन के लिए अगर आप दशकुमार चरितम का मंगलाचरन पढ़ेंगे, मंगलाचरन को जानने की कोशिश करेंगे, तो उसमें स्पष्ट रूपेन आप पाएंगे कि आठ बार दंड शब्द का प्रयोग किया है, अलग-अलग जगह में, अलग-अलग अर्थ में उन्हो ध्रिती, भवनाम्भो रुहो नाल दंडः, ख्षोणी नवकूप दंडः, ख्षर दमर सरित पटिका केतु दंडः, जोतिष चक्राक्ष दंडस्त्रिभुवन विजयस्तंभ दंडोंग्रि दंडः, श्रेयस्त्रै विक्रमस्ते वितरतु विवुध विदुशाम काल दं विवुध विदुशाम काल दंडः, तो इस तरह से, विवध डवेशिनाम काल दंडः ये प्रयोग है, तो इस प्रकार से आप पाएंगे कि कैसे एक ही शलोक है, और इस शलोक के प्रत्येक पंग्ति में आप दो-दो बार दंडः सब्द का प्रयोग पाते हैं, जोतिते ह क्षर दमर सरित पट्टिका केतु दंडः ज्योतिष चक्राक्ष दंदस्त्रिभुवन विजयस्तंभ दंडोंग्रि दंडः श्रेयस्त्रय विक्रमस्ते वितरतु विवुध विद्वेशिनाम काल दंडः पासकते हैं कि किस प्रकार इनों ने दंड़ शब्द का प्रयोग क किया यही नहीं आगे अगर मैं अभी कुछ उदाहरन दूंगा दंडः की विशेशता के क्रम में उसमें भी कई जगह ऐसे-ईसे शब्द प्रयोग हैं जिसमें दंडः दंडः या दंडः इसे शब्द का प्रयोग है तो जिस प्रकार यहां दंडः शब्द का दंडः प्रयोग किया है तो किसी समीक शक ने इस दंड शब्द को ग्रहन करके इनको इन्होंने दंडी नाम दे दिया यानि दंड का प्रयोग किया है बार बार पुनह पुनह जिसने उसका यह दंड तो इसलिए इसका नाम दंडी प्रयोग बना यह भी एक गवेशना का विशय है हमा कि किस प्रकार किसी व्यक्ति को अपने नाम से प्यार होता है और इस प्रकार वो किस प्रकार अपने नामों का प्रियोग काव्य में बार बार करता है तो यह भी एक अहलादक वीशय है अस्तु दंडी एक बड़े ही समस्रित साहित्य के शुरेष्ठ कवियों में इनकी चर्च होटी है और प्रायशह महाकवी दंडी ने सारी सारी तो नहीं के लेकिन एक स्थापित जो मान्य परम्परा थी उस परम्परा का ने विरोध तो नहीं कहेंगे लेकिन उस परम्परा को इन्हों ने तोड़ा जैसे उदाहरन के लिए संभान्य रूप से जो ही थी , वो बाते इस तरह से आती थी कि लोग एक सुकोमल भावना से युक्त प्रेम को आधार बना करके काव्यकी रचना करते थे या रामाइन महाभारत पुरान आदी में से किसी स्रेष्ट ग्रंथ को आधार बना करके काव्यकी रचना करते थे या यूं कहें कि श्रिंगार रस हो, वीर रस हो, करुन रस हो, शामत रस हो ऐसे रसों को आधार बना करके काविय की रचना करते थे लेकिन महा कविधंडी ने इन सारी परंपराओं से दूर एक ऐसी परंपरा का पालन किया जो बाद में अन्य कवियों के लिए भी वह विशय बन गया और वो रही कि सर्वा प्रथम इन्होंने अपने काव्य का जो मूले है वो श्रिंगार की जो प्रधानता है उस से दूर इन्होंने अपने काव्य को अद्भुतरस प्रधान बनाया अगर एक वाक्य में कहा जाए कि दश्कुमार चरितम का अंगी रस क्या होना चाहिए तो इसका एक ही उत्तर मिलता है और वह है अद्भुतरस यू तो अद्भुतरस को किसी ने अपने काव्य में बहुत अधिक स्थान नहीं दिया लेकिन है काव्य में स्थान है जहाँ पर भी युद्ध की चर्चा होती है युद्ध की बाते आती है किसी की विशेस्ता बताई जाती अतिशयोक्ति के माध्यम से किसी को प्रस्तुत किया जाता है तो वहां किसी ने किसी रूप में हम अद्भुतरस पाते हैं यह मानो स्वयम कभी कल्पित है, यह द्यपी परंपरा तो राजकुमारों की कथा है, कि इसमें भी राजकुमारों की कथा है, लेकिन इन्होंने कभी ऐसे दुश्यंत या राम या किसी अन्य ऐसे कृष्ण या शिव ऐसे महापूरुषों को, महापूरुष तो एक में साहितिक संदर में प्रयोग कर रहा हूँ, ऐसे किसी उत्कृष्ट और दिव्यचरित्र को आधार बना करके इन्होंने काविय की रसना नहीं की, और सहज और सामान ये जैसे कह सकते हैं, कि गाओं घर में, अपने बच्पना में, अपने शेशब में, जो खेलने वाले कुमार होते हैं, आर्दस कुमार मिलकर के जो एक साथ खेलते हैं, वही बढ़कर के बड़े होते हैं, और तदनंतर क्या है, ये अपनी कहानियां अलग दश्खुमार चरित और दूसरा है शुद्रक का लिखा गया म्रिच्छ कटिकम म्रिच्छ कटिकम की चर्चा नाटकी संदर्व में करेंगे लेकिन जब मैं समाजवाद की चर्चा यहां पर कर रहा हूँ उसमें जिब कत्रे भी पाए जाते हैं उसमें जूट बोलने भी पाए जाते हैं उसमें अच्छे विद्वान भी सफर करते पाए जाते हैं इसी प्रकार दश्कमार चरित्र एक ऐसा यान है जिसमें समाज के हर वर्ग के चरित्र को आप पा सकते हैं उसमें भी कोई ठग है, कोई दूर्त है, कोई बदमाश है, लेकिन ध्यान रखेंगे, जब ये ठग, दूर्त और बदमाश कहते हैं, तो ये प्रतिनायकत्व चरितरवाला नहीं है, ये हम आप लोगों में से ही कोई अच्छा व्यक्ति होता है, जिसका ये स्वभाव होता है, कि लोगों को हम मूर्ख बना दें, इस तरह की चर्चा हम वहाँ पाते हैं, दूसरी और जो ये मैंने कहा कि ये कवी कल्पित है, विशुद रूप से कवी कल्पित है, इसलिए मैं साग्रह कहता हूँ कि ये कथा है, जब कि कई सारे समिक्षकों ने दश्कुमार चरितम को आ आठ उच्छवास में लिखी जाने वाली कथा है, एक यहां पर प्रश्न उत्पन होता है, कि ये जो आठ उच्छवास है, इस चीज़ को ध्यान में रख करके, या बाद में जो प्राप्त होने वाले अलग-अलग समस्करन हैं, उसके आधार पर कईयों ने यह कहने की कोशि की है, कि पूरा का पूरा दश्टकुमार चरितम जो है, वो दंडी की मौलिक रचना नहीं है, इस जो साहित्य का नायक है, वो है राजवाहन, जो राजवाहन से नामक एक राजा का बेटा है, राजवाहन, तो यही इसका नायक है, लेकिन ध्यान रखना है कि ये राजवाह में एक साथ खेलते हैं बड़े हो जाते हैं तो अलग अलग दिशा में ये मित्र चले जाते हैं और अपने अपने दिख विजय की चर्चा वो जब बाद में एक साथ मिलते हैं तो हर मित्र अपनी अपने कहानी राजवाहन को सुनाता है, तो इस प्रकार ये दशक कुमारों की कहानी है, कदाचित इसलिए इसका नाम दशकुमार चरितम पड़ा, यह जो इनके नौ मित्र हैं, नौ कुमारों के नाम है आपके सामने, सोमदत, पुश्पुत भव, अपहारवर्मा, उपहारव प्रसिद्ध है, यह विश्पुत चरितम नाम से जाना जाता है, और यह पूरा मेरे ख्याल से जहां भी कहीं दशकुमार चरितम का कोई अंक्ष है, तो उसमें यह विश्पुत चरितम को ही मूल रूप से आधार बना कर दिया गया है, और खास करके दिल्ली विश्व विश यह बहुत ही प्रसिद्ध है, एक और कथन मिलता है कविर दंडी, कविर दंडी, कविर दंडी न संग्षय, कि कवी तो दंडी ही है, कवी तो दंडी ही है, कवी तो दंडी ही है, इसमें किसी भी प्रकार का संदेह नहीं, वस्तुता है किसी भी कवी के विशय में इस प्रकार की अगर समीक्षात्मक टिपणी की जाती है तो निस संदेव उसके कवी कए समगर मर्म को उसके समगर वैशिस्ट्य को हमारे सामने समपस्थापित ये कर देता है इस प्रकार का कथन इसी में से कथन है दंडिना पदलालित्यम वित्रो पदलालित्यम शब्द जब भी प्रयोग में लाया जाता है तो इसका कदाचित कभी भी इसका यह अर्थ नहीं ग्रहन करना चाहिए कि पदलालित्यम का मतलब है भावप्रधान वस्तुता पदलालित्यम सदेव जो है वो प्रधान है शब्द प्रधान है वाक्यप प्रधान है भाषा प्रधान है जहां परकि भाषा एक सुंदर रूप ग्रहन कर ले जो भाषा हमये कान में एक मिश्री यानि एक मिठास गोल दे उस भाषा के संदर्भ में समिक्षक लोग पदलालित्यम शब्द का प्रयोग करत और यह पदलालित्या केवल दंडी के संदर्भ में नहीं है बल्कि बाद में नेशरी चरितम के जो कवी हैँ श्री हर्ष के विशए में भी बाद में ये कहा गया और एक सूपती चल पड़ी दंडी के आधार पर ही नेशद हे पदलालित्याम। आपने नवकंज, लोचन, कंज, मुखकर, कंज, पद, कंज, रुन, तो यहाँ पर भी एक लालित्य दिखता है। या गीत गोविंद का एक श्लोक है ललित लवंग अलता परीशीलन, कूमल, मलय समीरे, मधुकर, निकर, करमबित, कोकिल, कूजित, कुझ, कुटीरे। इसमें भी एक लालित्य दिखता है। एक और लालित्य आप सुनें कि जय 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 शब्द परस्तुति तक पर विश्णुनुते, जण जण ज़मी जिंकृत, नूपुर, शिंजित, मोहित, भूत पते, नटित, नटार्ध, नटी, नटनायक, नाटित, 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 जय जय हे महिशासुर मर्दिनी, रम्य कपर्दिनी, शेल सुते। और जो बहुती प्रसित आप लोगों ने शिवतांडव स्तोत्रम सुना होगा, उसके लालित्य से ही सारे के सारे भक्त जो हैं वो अहलादित होते हैं। और उसमें आप देखें कि प्रफुल नील पंकजप प्रपंच कालिम अप्रभावलं विकंठकंदली रुचिप्रबधकंदरं स्मरचिदं पूरचिदं भवचिदं मखचिदं गजचिदांदकचिदं तमंतकचिदं भजे। वस्तुत हमें अर्थाव बोध हो या ना हो। लेकिन जिस प्रकार से इन वाक्यों में इन पद्यो में एक आकरशन है, वो आकरशन का कारण ही है उन पद्यों का लालितिय। लेकिन मित्रों अभी जो इन उदाहरन थे वो आपके सामने पद्यके थे, दंडी गद्यके लेखा के हैं, क्या गद्य में भी लालित्य का समावेश हो सकता है, यदि इसका उत्तर है हाँ, तो उसका उदाहरन भी है दंडी, अभी हम दंडी के कुछ पंक्ति आपके सामने प्रस्तुत करेंगे, और उन पंक्तियों में उस लालित्य को अत्यंत सुंदरता से उस लालित्य को वहाँ पर संजोया है, उस उदाहरन से पूर्व में यह भी व्याख्या कर दूँ आपके सामने, कि लालित्य जो है वस्तुत है, उसका अगर आधार भूमी देखें, उसका स्तंभ देखें, उसका आश्रय देखें, तो वहाँ आलंकार इक दृष्टी से अनुपरास और यमक ये दो ऐसे अलंकार हैं जो लालित्य को पुष्ट करता है लालित्य को सम्रिध्ध बनाता है तो यहां पर कुछ जो लालित्य की चर्चा में आपके सामने कर रहा हूं कई ऐसी पंक्ति है जिसे आप लोगोंने सुन रखी है मैं उसी का उदाहरन आपके सामने रख रहा हूं बड़ा लंबा सा पैराग्राफ है लेकिन जड़ा मेरे साथ आप लोग रहिएगा और उसको सुनें कि अस्त ये शुरू में ग्रंथ के प्रारंभ में ही पाठली पुत्र का वर्नन कर रहे हैं जो आधनी जो मगध है उस मगध का वर्न पूरी नाम नगरी इसके बाद जो सबसे सुन्दर जो राज हंस का वर्नन है राज वहंस की अभियम ने चर्चा की थी कि अपने काव्य दश्कुमार चरितम के नायक राजवाहन के पिता है तो उसी राज हंस का नाम है जो कि शुरू में ही प्रथम उच्वास में प्राप् करने रखता हूं आप देखेंगे कि कितना बड़ा वाक्य है कि तत्र वीर भट पटलोत तरंग तुरंग कुंजर मकर भीशन सकल रिपुगान कटक जल निधी मथान मंदराय मान सक समुद दंड भुज दंड मंडलह रोक रहा हूं मैंने दंड शब्द की चर्चा की थी चर्डिन्दु कुंद घन सार, निहार, हार, मृनाल, मराल, सुर, गज, नीर, शीर, गिरशत्य है कैलाशका निकाश मूर्त्य, रचित दिगान्तराल कीर्त्या, कीर्त्याभी हिताह सुर भिताह स्वर लोक शिखरो रूह रुचिर रत्न रत्नाकर वेला मे खलायित धरनी रमनी सवभग्य भोग्य भाग्यवान अनवरत याग दक्षिना रक्षित शिस्ट विशिस्ट विद्या संभार भासुर भूसर निकरह विरचिता रातिता प्रत्संतापेन प्रतापेन सतत तुलित वियनमध्य हंसाह राज हंसो नाम घनदर्पकंदर्पसंदर्य सोधर्य हृद्य निरवध्य रूपो भूपो बभूव तस्य वसुमति नाम सुमती लीलावती कुलशेख रमनी रमनी बभूव मैं थोड़ी दर चर्चा कर रहा हूँ किवल आखरी जो छोटा वक्त यह है जो सहजी समझ में आएगा वैसे तो इसे पीछे आपने सुना ही अनवरत याग दक्षिनारक्षित शिस्ट विशिस्ट विद्या संभार भासुर भूसर निकर गंदर्पकंदर्पसंदर्य सोधर लेकिन उसके बाद एक छोटा सा वाक्य है जिसमें वसुमती नामक जो राजहंक्स की पत्नी है उनकी चर्चा आ रही है क्या है वसुमती नाम सुमती अगर आप ध्यान से दें तो वसुमती नाम है और उसी मैंसे सुमती शब्द निकाल लिया जो की विशेशन बन गया लिलावती कुल शेखर मनी तो इस प्रकार से महाकवी दंडी शब्दों में लालित्य को देते हैं इनका येक यमक अलंकार अत्यंत प्रसिद्ध है जो लालित्य का उत्कृष्टतम उदाहरन माना जाता है अर वह ये यमक अलंकार है कुमारा मारा भी रामा रामा द्यप वरुषा रुषा भस्मीकृता रहो रहो पहसित समीर ना रना भियाने ना भ्युदया शंग्षम राजाना मकारुषू एक वाकिया है चोड़ा सा वाकिया है दो यतीन शब्द है लेकिन इसमें भी देखे क् कुमारा मारा भी रामा मारा मारा रामा एक ही शब्द में इतने सुंदर से इन वर्नों का संयोजन कर दिया है कि आनंद आ जाता है कुमार मार, देखें, कुमारा मारा भी रामा, तो रामाद्य पवरुशा, फिर रामा से एंड हो रहा है, फिर शुरू हो रहा है, रामाद्य पवरुशा, फिर पवरुशा के बाद जो प्राप्तो होने वाला रुशा है, उसी से दूसरा आगे का शब्द प्रारंब होगा, कुमारा म युदयाशंग समराजाना मकारशु निसंदे है यह कारिय कठिन है दुशकर है जटिल है लेकिन दंडी के दशकुमार चरितम का यह एक मात्र उदाहरण नहीं है यह तो ऐसे उदाहरण है जो उदाहरण की सरवप्रचलित है बहुप्रथित है लेकिन अगर इनके काविय में आप जाएं इनका अन्वेशन करें इनका अवगाहन करें तो ऐसे वाकिया आपको सुंदर वाकिये बार बार मिलते रहेंगे यह जोर है मैं सुंदर इसे इसलिए कह रहा हूं कि मुझे ख़दाचिति संस्क्रित के वाक्य का बोध हो रहा है आपको भी अगर संस्क्रित के व मंत्रगुप्त नामक चरित्र है जिनके होट पे घाव है इसलिए वो जो पवर्ग होते हैं जो ओस्ठ की सहायता से बोले जाने वाले वर्णों होते हैं उन वर्णों का उच्छारन नहीं कर पाते अब उनको बोलना है कामदेव उनको बोलना है शीव शंक आदी महादेव अब इसके लिए वो ऐसे शमशान, ऐसे शब्द उनको बोलने हैं, तो जिसमें पवर्ग के आते हैं, ओश्ठवर्ण आते हैं, तो उनको वे कैसे बुलवाएंगे, तो उनको बोलना है शमशान, शमशान में मा आ रहा है, तो इसके लिए वो स्वभाविक रूप से एक शब्द नि इसी प्रकार उनको बोलना है कामदेव अब कामदेव के लिए बड़ा मुश्किल है क्योंकि कामदेव की सामान्य तया जितने भी परियाय वाची है उनमें कहीं न कहीं ओष्ठवर्न है चाहा मदन आप शब्द कर लें आप कोई और भी पुष्प धन्वा कर लें कुसुम शर कह लें सब में ओष्ठवर्न आता है कभी ने अत्यंत सहजता से एक शब्द का प्रयोग किया है कामदेव का एक परियाय है मीन द्वजह हम आप सभी जानते हैं कि कामदेव का जो द्वजह है उसका चिन्न है मचली मचली मीन मत्स्य अब क्या शब्द करें सब में मां आ रहा लेते हुए उन्होंने उसका अर्थकिया दे दिया नक्रत द्वज ठीक है यानि नक्रत का मतलब घडियाल घडियाल जलीय जीव है जलीय जीव मचली बी है तो इन दोनों से सामय स्थापित करके उन्होंने इस शब्द का प्रयोग कर लिया वैसे भी कभी निरंकुष होते ह लेकिन निरंकुष का ये भी नहीं कि समगर मर्यादा को तोड़ दे महाकवी ने भी अपने इस काविय में ऐसी मर्यादाओं की कहीं उपेक्षा नहीं किये है लेकिन महाकवी का जो वर्नन है महाकवी की जो वर्नन शेली है उस शेली में एक स्वभाविक रूप से जो बात पाई जाती है वो है सहजता सजीवता और यधार्थता उपस्तुता जब भी कभी वर्नन करते हैं तो ऐसा लगता है कि वे उस जगह पे उपस्थित हों और उपस्तित होने के साथ साथ जिस विशय का वर्नन करता है कि सामने वाले के मन में भी उस विशय का चित्र उत्पन हो जाए इस प्रकार की शब्दावली का प्रयोग करते हैं और इस प्रकार का वे वर्नन करते हैं और यही कारण है कि महा कभी जो दंडी है दंडी का जो काब्य है वो बहुत ही प्रतित काब्य माना जाता है और बाद में इनकी शैली का ही अनुकरन अन्य परवर्ती कई लोगों ने किया है मैं तो स्पष्ट रूपेन कहता हूँ कि अगर स्री हर्ष को कहीं से प्रेर ना मिली होगी अपने काब्य में बदलालित्य को रखने की तो वो एक मातर कारण दंडी थे दंडी ने एक और नए विशे को स्परश किया जिसकी चर्चा हम आप जनरली नहीं करते और नहीं ही की जाती है वह है मैं उसे नाम दे रहा हूँ अपने धंग से उसको प्रस्तुत करता हूँ तिलिस्म चमतकार चुकि अद्भू तरह से है तो चमतकार होगा और वो चमतकार तिलिस्म वाला चमतकार है जिसका रूप स्वरूप हम देवेकी नंदन खत्री की चंद्रकांता संतती में पाते हैं वस्तुत है पताल लोक में चली जाना एक भिरनी पे गाड़ी पे बैठ के पताल लोक में चले जाना एक विशाल भवन में पहुंच जाना जहां पर कोई नहीं है लेकिन टेबल पे भोजन सजा हुआ है तो आदी इस प्रकार की जो कलपनाएं हैं ऐसी कलपनाओं से युक्त महाकवी दंडी के काव्य हैं जो अत्यंत रोचकता उत्पन करता है मालब उसमें इसके विशे में जो भी कहा जाए मैं कभी-कभी दिल्ली के संदर्व में एक उदाहरन देता हूँ कि दिल्ली में दो बसें चलती है एक बस किया नाम नंबर है 883 और एक का 212 तो 212 नंबर बस का जब भी कभी प्रतिशवी मेरे मन में उत्पन होता है तो मैं कहता हूँ कि यही दश्कुमार चरितम है अगर दश्कुमार चरितम का व्यावा हर एक रूप अगर आपको देखें तो भीड भड़ी ऐसी किसी भी बस में देखा जा सकता है मित्रो यह तो एक दंडी का एक सामानी रूप आपके सामने हुआ दंडी के इस दश्कुमार चरितम के विशय में कीथ का एक वक्तव यह है जो इन्होंने इस काविय के विशय में कहा है धूरतों की कथा लेकिन ध्यान रखेंगे यहां मैं बार-बार कहरा हूँ कि धूरत का मतलब निगेटिव यहां नहीं है बलकि एक तरह से यह प्रशंग सा ही है दश्कुमार चरितम की आप दश्कुमार चरितम को पढ़ें जाने विशुद चरितम को जाने हम इसी प्रकार से आगे आपके लिए जो अन्य जो कभी हमारे हैं अन्या गद्यकार हैं, इनकी चर्चा करेंगे और उनके भी कुछ रोचक तथि आपके सामने प्रस्तुत करेंगे जिसे कि गद्यकाब्यों को आप अत्यंतर सरालता और सहजता से समझ पाएंगे मैं समझता हूँ, आज के लिए दर्शकुमार चरितम के संदर्व में इतना परियाप्त तो नहीं कहा जा सकता लेकिन सांग के तिकता की दृष्टी से इसमें भी परियाप्त ता होनी चाहिए इतना कहके आप लोगों का मैं बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ आपकी प्रतिक्रिया की भी अपिक्षा करता हूँ और हम धन्यवाद देना चाहते हैं डॉक्टर पंकज मेश्र को हर बार की तरह ये हमारे ग्यान में वृद्धी करते हैं और हम उमीद करते हैं कि आगे भी इनके माध्यम से हमें जानकारियां मिलती रहेंगी और पाठे क्रम से थो हम लाभानवित होते ही होते हैं इनके द्वारा जितनी भी बातें यहां बताई जाते हैं उमीद करती हूँ मैं कि आप इन बातों से अपने विशाल ब्रक्तित्व की निर्मान की भी कलपना कर सेते हैं तो हम यही चाहते हैं कि आप अपनी प्रतिक्रियां हमारे साथ जरूर साजा करें हमारी मेल आइडी है info.cc at the rate in ic.in आप सभी से फिर मुलाकात होगी और हम गद्य सुवशाय पर आगे भी चर्चा करेंगे तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार नमस्कार